नमस्कार दोस्तों, Study4Goals पर आप सबों का स्वागत है। It's me Ranjit Kumar and you can follow me on Instagram, Twitter and Facebook. Friends, आज के इस वीडियो में हम 20 से 25 अप्रैल के बीच बनने वाले झारखंड के कुछ अति महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए देखते हैं आज का पहला करंट अफेयर। आज का पहला करंट अफेयर है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने आंशिक लॉकडाउन स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है अपना झारखंड, यानी झारखंड राज्य सरकार के द्वारा फैसला लिया गया है कि 22 अप्रैल से लेके 29 अप्रैल तक स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह मनाया जाएगा, ताकि कोविड नाइन्टीन जो काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है उसे रोका जा सके। चलिए इस संदर्भ में थोड़े एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। हाल ही में झारखंड सरकार ने कोरोना वायरस के तेज़ी से बढ़ते संक्रमण पर प्रभावी नियंत्रण के लिए 22 अप्रैल सुबह 6 बजे से 29 अप्रैल सुबह 6 बजे तक स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के रूप में आंशिक लॉकडाउन की घोषणा की है। फ्रेंड्स, आज का दूसरा प्रश्न है, रहबर की राहजनी नामक पुस्तक किनके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन देखिए, कृतिका पांडे, सरयू राय, गिरिधारी राम या अनंत प्रसाद। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है झारखंड के ही पूर्व मंत्री सरयू राय के द्वारा यह पुस्तक रहबर की राहजनी लिखी गई है। इस संदर्भ में थोड़े एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। रहबर की राहजनी नामक पुस्तक के लेखक पूर्व मंत्री एवं जमशेदपुर विधायक सरयू राय हैं। पूर्वी जमशेदपुर से यह इस बार विधायक चुने गए हैं। यह पुस्तक लौह अयस्क घोटाले पर आधारित है। ज़्यादातर देखेंगे कि सरयू राय के द्वारा जो पुस्तकें लिखी गई हैं वह झारखंड में हुए किसी न किसी घोटाले पर लिखी गई है, तो इसे भी ध्यान रखिए। फ्रेंड्स, सरयू राय के द्वारा कुल पाँच से छः पुस्तकें लिखी गई है, जिसे मैं इस वीडियो में सम्मिलित कर रखा हूं, तो आप देख लीजिए इनके द्वारा लिखी गई पुस्तकें हैं। लम्हों की खता यह 2020 में लिखी गई थी, समय का लेख 2017 में लिखा गया था, अभिव्यक्ति, मधु कोड़ा लूट राज और इसके अलावे चा, चारा चोर खजाना चोर नामक पुस्तक भी सरयू राय के द्वारा ही लिखी गई। फ्रेंड्स, 2020 में जितने भी पुस्तकें 2020 से मार्च 2021 तक के बीच में जितने भी महत्वपूर्ण पुस्तकें लिखी गई है, उस संदर्भ में मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, तो इसे आप हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट विजिट कर आ, देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में जाके आपको वीडियोस बाय Ranjit Sir पे क्लिक करना है, वहाँ पे आपको यह वीडियो मिल जाएगा, तो आप बेहिचक देखिए, एक ना एक पुस्तक से रिलेटेड प्रश्न एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। फ्रेंड्स, आगे आज का तीसरा प्रश्न है, हाल ही में दुखा भगत का निधन हो गया है, तो आपको बताना है दुखा भगत किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे, राजनीति से, साहित्य से, खेल जगत से या नृत्य से। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है दुखा भगत जो थे वह राजनीति से जुड़े हुए थे। चलिए इस संदर्भ में थोड़े एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। दुखा भगत फ्रेंड्स, भाजपा जब झारखंड बना तो भाजपा के ये पहले झारखंड प्रदेश अध्यक्ष के रूप में कार्य किए। इसके अलावे 1999 में लोहरदगा लोकसभा से यह भाजपा से ही सीट, भाजपा के ही सीट पे सांसद चुने गए थे। इसके अलावा जानिए प्रोफेसर दुखा भगत 1980 में गॉसनर कॉलेज में कुड़ुक भाषा के प्राध्यापक भी रह चुके हैं। फ्रेंड्स, आगे आज का चौथा प्रश्न है, हाल ही में कवि नईमुद्दीन का निधन हो गया है, वह किस भाषा से जुड़े हुए थे? तो आपके पास ऑप्शन है संथाली, नागपुरी, खोरठा और पंचपरगनिया। तो जानिए इसका सही आंसर है फ्रेंड्स नागपुरी। डॉक्टर कवि जो नईमुद्दीन, कवि नईमुद्दीन थे, वह नागपुरी भाषा के कवि थे, तो इसे ध्यान रखिए। थोड़ी एक्सप्लेनेशन देखिए। कवि नईमुद्दीन मरदाहा रस खान, इनका पूरा नाम नईमुद्दीन मरदाहा रस खान, नागपुरी भाषा के जाने माने कवि थे। फ्रेंड्स, उपरोक्त दोनों व्यक्तियों का निधन प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से हुआ है तथा हमारी फिसड्डी या कमज़ोर राजनीतिक एवं मेडिकल व्यवस्था बहुत हद तक इन घटनाओं के लिए जिम्मेदार है। बहुत हद तक हम और आप भी इसके लिए जिम्मेदार हैं, क्योंकि ये दोनों ही व्यवस्था अप्रत्यक्ष रूप में हम और आपसे ही बना है। फिलहाल हम राजनीतिक डिस्कशन पे नहीं आएंगे। फिलहाल आपसे एस फोर जी टीम का निवेदन है, एस फोर जी परिवार का निवेदन है कि आप घर पर रहें तथा कोविड नाइन्टीन के जो भी नियम है उसका पूर्णतः अनुपालन सुनिश्चित करें, क्योंकि वर्तमान में बहुत ही भयावह स्थिति है और आप सभी इस बात से अवगत हैं। फिलहाल घर पे रहने से यह फ़ायदा है कि फ्रेंड्स आप अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय इसे अपॉर्चुनिटी के रूप में लीजिए और अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय पढ़ाई में लगाइए। इससे दो फ़ायदे हैं, एक तो आप कोविड नाइन्टीन से बच रहे हैं, ऊपर से आपको एक पढ़ने के लिए काफ़ी समय मिल रहा है। बहुत से कंटेंट, अब ज़रूरी नहीं कि आप इंस्टीट्यूट में ही जाके पढ़ें, बहुत से कंटेंट यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे टीचर हैं, तो उनका सही चयन करके आप बेहिचक पढ़ सकते हैं। और यह देखिए कुछ सरकारी आंकड़े हैं, या आपको सचेत करने के लिए इनफ होना चाहिए। स्वयं तथा अपनों का इस महामारी में हर संभव ख्याल रखिए, सुरक्षित रहें, यही हमारी कामना है। आगे प्रश्न है फ्रेंड्स, दीपिका कुमारी एवं अतनु दास किस खेल से जुड़े हुए हैं? ऑप्शन ए वुशु, कराटे, तीरंदाजी, फुटबॉल। तो बता दो फ्रेंड्स, दीपिका कुमारी एवं अतनु दास तीरंदाजी खेल से जुड़े हुए हैं। पिछले ही वर्ष दीपिका कुमारी एवं अतनु दास का विवाह हुआ था, तो यह भी ध्यान रखिए। इसके अलावा कुछ एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। दीपिका कुमारी एवं अतनु दास तीरंदाजी खेल से जुड़े हुए हैं तथा ग्वाटेमाला सिटी में चल रहे विश्व तीरं विश्व कप तीरंदाजी प्रतियोगिता के सेमीफाइनल में इन्होंने अपना जगह बना चुके हैं। दीपिका कुमारी का फ्रेंड्स विश्व तीरंदाजी रैंकिंग में नौवां स्थान पे है। इसके अलावा दीपिका कुमारी विश्व तीरंदाजी रैंकिंग में नंबर वन आने वाली पहली भारतीय महिला भी हैं। आगे आज का छठा प्रश्न है फ्रेंड्स, अमृत कलश नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो जानिए इसका सही आंसर है शशिकांत शशि। अमृत कलश नामक कविताओं का संग्रह है, तो इसके संग्रहकर्ता या लेखक हैं।
फ्रेंड्स, अप्रैल माह में हमारे बहुत कम करंट अफेयर के वीडियोज़ आए हैं। इसके पीछे कई रीज़न है फ्रेंड्स, और मेरा बिजी शेड्यूल या बिजी ड्यूटी होने के कारण मैं बहुत कम कंटेंट बना पाया हूँ। लेकिन फिर भी फ्रेंड्स, आपको जो भी इस मंथ अप्रैल माह में जो भी करंट अफेयर के कंटेंट होंगे, मैं एक साथ जो अब हमारा मंथली करंट अफेयर होता है उसमें मैं ले आऊँगा। फ्रेंड्स, हमने पिछले माह के मार्च 2021 का करंट अफेयर का वीडियो बनाया था और इसका पार्ट वन ही अपलोड किया था। पार्ट टू बनाने के लिए हमने आपसे एक टारगेट सेट किया था, आपको एक टारगेट दिया था, वह टारगेट पूरा नहीं हुआ तो मैं एक ही वीडियो यानी उसी में वो इनफ है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न थे मैं मार्च माह के पहले वीडियो में ही सारे सम्मिलित कर दिया था। लेकिन फिर भी इसे अच्छे रिस्पांस मिलने के बाद मैं बोला था कि इसका पार्ट टू भी लाऊंगा, तो जो एक हज़ार व्यूज़ का टारगेट था वह पूरा नहीं हुआ था, इसलिए मैं इसके दूसरे पार्ट पे वर्क नहीं किया। लेकिन बहुत जल्द अप्रैल माह से बनने वाले झारखंड के सभी करंट अफेयर के वीडियोस मैं एक तीस अप्रैल के तीस अप्रैल तक अपलोड कर दूंगा, तो आप हमारे साथ बने रहें। यदि रेगुलर आप हमारे साथ बने रहेंगे तो यकीन मानिए करंट अफेयर सेक्शन का एक भी प्रश्न आपका नहीं छूटेगा। फ्रेंड्स, आगे हर दिन की तरह हमारे डेली करंट अफेयर वीडियोस में एक क्वेश्चन ऑफ द डे होता है, तो हमारे पिछले वीडियो का क्वेश्चन ऑफ द डे आज आंसर ऑफ द डे के रूप में है। हमने आपसे प्रश्न पूछा था फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी भाषाओं के लिए यूनेस्को ने अपने कार्यबल में झारखंड के किस युवा का चयन किया है। तो आप सबों ने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेनेशन लिखा है। अनाबेल बेंजामिन बाड़ा को अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी भाषाओं के लिए यूनेस्को ने अपने कार्यबल में सम्मिलित किया है और ये झारखंड के गुमला जिले के रहने वाले हैं। मैं इसे अपने प्रीवियस डेली करंट अफेयर के वीडियोस में इन डिटेल बता रखा हूं और इसलिए इसे क्वेश्चन ऑफ द डे के रूप में सेलेक्ट किया था। फ्रेंड्स, हमारे जो बेस्ट एक्सप्लेनेशन देने वाले व्यूअर्स हैं वह है राजीव रंजन, बबली कुमारी एवं बिंदास सुमित सुमित कुमार हैं। तो आप इसी प्रकार से हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर कमेंट बॉक्स में लिखा कीजिए, इससे आपको फ़ायदा है और हमें भी मनोबल बढ़ता है कि आप हमें सपोर्ट करते हैं। आगे क्वेश्चन ऑफ द डे देखने से पहले बता दो फ्रेंड्स, JPSC 2021 को टारगेट करते हुए जनवरी 2020 से मार्च 2021 तक के सारे very very important current affairs का पहला वीडियो अपलोड हो चुका है। यदि आपने इसे अभी तक नहीं देखे हैं तो बेहिचक इसे जाके देखिए और इसका जो नेक्स्ट वीडियो वीडियो होगा वह बहुत जल्द चैनल पे अपलोड कर दिया जाएगा। आगे फ्रेंड्स बता दूं, जितने भी पीसीएस एग्जाम होते हैं या कोई भी एग्जाम होता है उनमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि बहुत से प्रश्न प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही लिए जाते हैं और बहुत हद तक प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन होते हैं उसी प्रकार से सेट किए जाते हैं। तो जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से गो थ्रू होते हैं तो तैयारी का एक बहुत बड़ा सेक्शन कंप्लीट हो जाता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमारे चैनल पे लंबा चलने वाला प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का सीरीज़ बहुत जल्द आ रहा है, तो आप हमारे साथ बने रहें तथा इसका भी लाभ उठाने में कोई कमी ना करें। Friends, question of the day है आज का कि झारखंड का क्षेत्रफल देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है। तो आपके पास ऑप्शन है टू पॉइंट सेवन टू प्रतिशत, टू पॉइंट थ्री फोर प्रतिशत, 2.42 प्रतिशत और 2.82 प्रतिशत। तो यह इजी क्वेश्चन है, लेकिन आपको आना चाहिए। यदि आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और यह देखिए कि क्षेत्रफल के आधार पे इसका आंसर देना है। इसके अलावे पॉपुलेशन के आधार पे क्या परसेंटेज है, तो कुछ और भी चीज़ें इससे रिलेटेड आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा यह प्रयास, हमारा डेली करंट अफेयर वीडियोस का प्रयास अच्छा लग रहा है तो आप बेहिचक हमारे वीडियोस को लाइक किया कीजिए तथा अपने ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट या अपने मित्रों के साथ शेयर किया कीजिए, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ेंगे हमारा मनोबल बढ़ेगा और Study4Goals टीम आपके लिए बेहतरीन कंटेंट बनाने को तत्पर रहेगी। इसके अलावा फ्रेंड्स, यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिख रहे WhatsApp number 8986772733 पे आप अपना नाम और आप झारखंड के किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं टेक्स्ट कीजिए। गर्ल्स एंड बॉयज़ के लिए सेपरेट ग्रुप है। यहाँ पे आपको हमारे चैनल पे आने वाले सारे वीडियोस के लिंक और जो भी पीडीएफ हैं वह आपको समय पर मिल जाएगा। फ्रेंड्स, इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़िए। हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी बहुत लोग जुड़े हैं तथा डेली वहाँ पे क्विजेज हो रहे हैं। जो भी करंट अफेयर के क्वेश्चन होते हैं एज ए क्विज एक दो दिन बाद वहाँ पे करवाया जाता है। तो यदि आप हमारे वीडियोस देखते हैं, बाद में हमारे पीडीएफ पढ़ते हैं और फिर जाके टेलीग्राम पे आप क्विज भी अटेम्प्ट कर लेते हैं तो जो करंट अफेयर का क्वेश्चन है आपके जहन में बैठ जाता है। तो आप बेहिचक हमारे टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कीजिए। करना है आपको टेलीग्राम पे जाके Study4Goals सर्च करना है, आसानी से सर्च हो जाएगा और बेहिचक हमें ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे भी क्वेश्चंस एज ए क्विज़ या फिर एज ए इमेज डाला जाता है, तो वहाँ से भी कुछ ना कुछ चीज़ें आपको सीखने को मिलेगा। इसके अलावा फेसबुक पे भी आप हमें फॉलो कीजिए। हमारे मैं हम सारे जितने भी डिजिटल प्लेटफॉर्म हैं वहाँ पे Study4Goals टीम अवेलेबल है। आप हर जगह हमें फॉलो कीजिए और हमारे फ्रूटफुल कंटेंट का लाभ उठाते रहिए। तो friends, thanks for watching this videos और एग्ज़ाम के प्रिपरेशन में लगे रहिए। Study4Goals टीम का बेस्ट विशेज़ है। तो friends, all the best for your upcoming exams and for your preparation. जय हिंद, जय झारखंड एंड जोहार।